Welcome to Shreejifood. आज हम बनाएंगे केसर फ्लेवर का milk. जो अमूल का flavored milk आता है उस तरह का milk घर पे किस तरह से बनाना है वो आज मैं सिखाने वाली हूँ। और साथ ही में वीडियो के एंड में अमूल के बाकी जो भी फ्लेवर होते हैं, इलायची, पिस्ता, बादाम, कॉफ़ी, उस तरह का आप किस तरह से घर पे बना सकते हो वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए अभी हम केसर फ्लेवर का milk किस तरह से बनाना है वो देख लेते हैं, ताकि आप समर में बच्चों को इस तरह का हेल्दी ड्रिंक घर पे बना के दे सके।
हर रोज़ इस तरह की नई नई रेसिपी सीखने के लिए मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें और बाजू में दिए गए इस बेल आइकॉन पे क्लिक कर दे ताकि मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और जिन्होंने मेरे चैनल को SUBSCRIBE किया हुआ है उनका धन्यवाद।
सबसे पहले 500 ml milk हम लेंगे और उसे एक बर्तन में ले लेंगे। उसे गर्म करने के लिए रख दें। ये थोड़ा गर्म हो चुका है। दो टेबलस्पून चीनी इसमें ऐड करें, थोड़ा सा केसर। Milk को चलाते रहेंगे ताकि वो नीचे चिपके ना। सात से आठ मिनट के बाद आप देख सकते हैं दूध का कलर थोड़ा-थोड़ा चेंज होने लगा है। हाफ टी स्पून corn flour को मैंने पानी में डाइल्यूट कर दिया था, वो इसमें ऐड करेंगे। अगर ये milk उपवास के दिनों में यूज़ करना है तो corn flour को आप स्किप कर दें। दस से बारह मिनट के बाद इसमें milk powder ऐड करना है, तो एक टेबलस्पून milk powder को भी मैंने पानी में डाइल्यूट किया है और उसे इसमें ऐड कर देंगे। इसे चलाते रहेंगे। Milk powder से बहुत ही क्रीमी टेस्ट आता है दूध का। दूध को मैंने स्लो टू मीडियम गैस पे 20 मिनट तक बॉईल कर लिया है और ये अराउंड 400 ml जितना हो चुका है। अब इसे नीचे उतार कर चलाते हुए ठंडा कर लेंगे ताकि इसके ऊपर मलाई ना जमे। बाद में इसमें फूड कलर और केसर का essence ऐड करेंगे। कभी भी essence आप गर्म चीज़ में ऐड ना करें, नहीं तो उसका टेस्ट कड़वा हो जाता है और जो प्रॉपर टेस्ट हमें essence का मिलना चाहिए वो नहीं मिलता। दूध रूम टेम्परेचर पे आ चुका है तो सबसे पहले इसमें कलर ऐड करेंगे। केसर वाला milk लाइट yellow color का होता है, उस तरह का हम बनाएंगे। थोड़ा सा और ऐड कर रही हूँ और केसर ऐड करेंगे। केसर का essence दो से तीन ड्रॉप जितना, ये बहुत ही स्ट्रांग होता है तो ज़्यादा ऐड ना करें, उसका खास ध्यान रखें। इतनी क्वांटिटी में दो से तीन ड्रॉप इनफ हो जाता है। अच्छी तरह से ये मिक्स हो चुका है। अब दूध को छान लेना है।
अब इसे एक सर्विंग ग्लास में ले लेंगे। इसके ऊपर गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा केसर ऐड करेंगे। अब हमारा केसर फ्लेवर का milk सर्विंग के लिए रेडी है। अभी हमने जो क्वांटिटी ली है उसमें से दो बॉटल जितना फ्लेवर milk घर पे रेडी होता है। मैंने अमूल की ही milk की बॉटल को स्टरलाइज कर लिया था। गर्म पानी में इसे अच्छी तरह से धो लेना है ताकि बच्चों को इस तरह से आप सर्व करके दोगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। जब आप किसी को ये दोगे तो उसे पता ही नहीं चलेगा कि आपने अमूल का दूध उसे दिया है या घर पे बनाया हुआ। ये इतना टेस्टी बनता है और इसमें आपको कोई भी टेस्ट में कॉम्प्रोमाइज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये इतना परफेक्ट बनता है घर पे। अभी हमने केसर फ्लेवर का बनाया तो केसर केसर का essence और yellow color हमने इसमें ऐड किया। उसी तरह से आपको अगर पिस्ता फ्लेवर का बनाना है तो वो लाइट ग्रीन कलर का होता है, तो सेम उसी तरह से आपको केसर इसमें ऐड नहीं करना, तो केसर वाला स्टेप स्किप कर दे। और उसके अलावा milk की प्रोसेस सेम रहेगी और लास्ट में जब दूध रूम टेम्परेचर पे आ जाए तो लाइट ग्रीन कलर ऐड करना है। और पिस्ता का essence मार्केट में मिलता है, वो essence आपको इतनी क्वांटिटी में दो से तीन ड्रॉप ऐड करना है। उसी तरह से सेम आपको बादाम का, इलायची का, जो भी फ्लेवर का milk आपको अमूल का पसंद हो उस तरह से आप घर पे रेडी कर सकते हैं। I hope आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी।